Hello everyone, welcome to the study concept. Bharat के भूगोल की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। ये उसका उनतीसवां वीडियो है जिसमें कि अगले दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वर्ल्ड ज्योग्राफी और भारत के भूगोल पर लेके आया हूं। तो आप सभी स्टूडेंट जो कि mppsc, upsc या अन्य सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो सभी विद्यार्थी लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़े रहें और आप मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट Subscribe कर लें अगर अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है, वो भी ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे एक भी वीडियो आपका स्किप नहीं होगा और लगातार वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर पाएंगे जो कि आप अपने एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करता हूँ ये उनतीसवां वीडियो अगले दस प्रश्न के साथ। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। India's largest learning platform Unacademy subscribe करें आप रेफरल कोड लगाकर, जिससे कि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, जो कि HARDYALKUSHWAHA, इसको लगाना ना भूलिए। mppsc 2019 की मॉक टेस्ट इंटरव्यूज की तैयारी आप कर सकते हैं। यहाँ पर लिमिटेड सीट्स अवेलेबल हैं, जिसमें कि आप from this link you can register yourself और फटाफट इसमें आप रजिस्टर करके अपने इंटरव्यूज की तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं। आप Unacademy पर फ्री में आपको लिमिटेड सिलेबस प्रोवाइड किया जाता है, वहीं प्लस में आपको unlimited syllabus, complete syllabus, unlimited mock test, PDF notes, dedicated doubt clearing sessions, MPPSC prelims और मेंस की पूरी प्रिपरेशन कराई जाती है। Different batch course Madhya Pradesh exam से जुड़े हुए, साथ ही साथ 2000 से अधिक प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो कि डिफरेंट सब्जेक्ट के यहाँ पर कवर होते हैं। Unacademy पर पढ़ने के फायदे क्या हैं? यहाँ पर आप किसी भी समय कहीं पे भी रहकर लाइव और रिकॉर्डेड सेशन से स्टडी कर सकते हैं। मल्टीपल कॉरेस्पॉन्डेंट कोर्सेज होते हैं, एकेडमिक कैलेंडर में पूरा कोर्स कंप्लीट होता है। साथ ही साथ आप यहाँ पर अनलिमिटेड क्विज स्वयं होस्ट कर सकते हैं, साथ में study material PDF format में मिलती है। Multiple live doubt clearing session भी यहाँ पे आपके कवर होते हैं। अगर आप Unacademy का subscription लेते हैं तो आपको क्या फायदे मिलेंगे? Learn from the favourite teacher through the live class, structure learning होती है, different batch course, different exams के डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन जो कि लाइव क्लास में आपके कवर होते हैं। इंटरेक्शंस, पोल, कमेंट्स, क्विज के द्वारा एक ही subscription में अनलिमिटेड एक्सेस पाएंगे सभी एजुकेटर्स का। वीडियो download कर सकते हैं और पीडीएफ भी यहाँ पर download की जा सकती है। Unacademy पर अगर आप subscription लेते हैं आइकॉनिक subscription के साथ में प्लस के यूजर्स बनते हैं तो आपको यहाँ पर मल्टीपल इंटरैक्टिव डाउट सॉल्यूशंस मिलता है, जिसमें कि one to one live mentorship platform पर आप अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं मेंटर के साथ में फोन कॉल्स के जरिए, जो कि 10 मिनट, 20 मिनट और 30 मिनट के फोन कॉल्स होते हैं। इसमें आप अपने सारे एग्जाम से रिलेटेड डाउट्स यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। तो subscription आपको आइकॉनिक subscription में लेंगे, then you will get multiple benefit. Unacademy पर scholarship assessment test MPPSC prelims 2021 की फ्री मॉक टेस्ट पर मिलता है, जो कि हर संडे यहाँ पर कंडक्ट होता है। मैक्सिमम स्कॉलरशिप के साथ में आप यहाँ पर Unacademy पर subscription ले पाएंगे। Unacademy पर C SAT free practice test जो कि यहाँ पर कंडक्ट होता है रोज शाम को 7 बजे, थर्सडे टू सैटरडे।
Unacademy पर subscription में आपको mppsc फॉरेस्ट का मेन बैच का हिंदी मीडियम ये स्टार्ट हो चुका है, जो कि subscription के बाद में आपको इसमें एक्सेस मिलेगा, जो कि 31 जनवरी को ये बैच स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि आपका mppsc, mppsc फॉरेस्ट के मेंस का सिलेबस पूरा कंप्लीट किया जा रहा है। अगला बैच टारगेटेड mppsc प्रीलिम्स का 100 डेज का बैच कोर्स, जो कि हिंदी मीडियम के लिए 1 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। इसमें भी पूरा mppsc का सिलेबस कंप्लीट हो रहा है। 8 मंथ का फाउंडेशन बैच, जो कि mppsc प्रीलिम्स और मेंस के लिए हिंदी मीडियम के बैच है, जो कि 2 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा इसमें mppsc का। जनवरी और फरवरी के सारे बैचेस का आपको एक्सेस मिलेगा प्लस में, तो आप प्लस में Subscribe कीजिए, 10% का discount मिलेगा मेरा रेफरल कोड लगाने पर, जो कि HARDYALKUSHWAHA। इसको यूज करें, you will get 10% off in the admission fees. Unacademy पर जो प्लान है subscription के वो 24 महीने, 12 महीने, 6 महीने और 3 महीने के, तो किसी एक प्लान को चूज करते हुए आप अप्लाई कीजिए। रेफरल कोड 10% का discount सीधा मिलेगा और प्लस के यूजर्स बन के आप इस प्लेटफॉर्म पर कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो अभी Subscribe करें mppsc और व्यापम के एग्जाम के लिए और क्रैक करने के लिए तैयार हो यहाँ रेफरल कोड लगाकर, जिससे कि आपको 10% का discount मिलेगा। HARDYALKUSHWAHA रेफरल कोड लगाना ना भूलें और प्लस के यूजर्स बन के इस प्लेटफॉर्म पर आप कंप्लीट ऑनलाइन मीडियम में यहाँ पर कंप्लीट प्रिपरेशंस कर पाएंगे।
लीजिए पहला क्वेश्चन आ गया। सूची वन और सूची टू को सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों को सही पहचान कर कर उत्तर चुनिए, जिसमें कि प्रदेश और उसके क्षेत्र और उसकी जलवायु दी है। तो विकल्प में आंसर चुनना है, तो इसका जो आंसर है वो बी विकल्प बिल्कुल सही होगा, यानी कि कैलिफोर्निया जिसकी जलवायु जो है वो भूमध्य सागरीय है, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जिसकी जलवायु उष्ण मरुभूमि कहलाती है, बांग्लादेश की जलवायु जो कि उष्ण कटिबंधीय है और साइबेरियन जल जो है वो शीत शीतोष्ण कहलाती है। तो ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, मध्य विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो इसका जो आंसर है वो है वास्तव, जो कि अंटार्कटिका द्वीप जो, जो है उस पे रूस की ये लैब है, प्रयोगशाला, जो कि सबसे ज्यादा ठंडा स्थान है। तो बी विकल्प इज द करेक्ट आंसर. अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की पृष्ठ पर किसी विशेष बिंदु पर विचार कीजिए। फॉर एग्जांपल जैसे दिल्ली शहर है, दिन में उसका जो फॉर एग्जांपल जिस तरीके से दोपहर में 12 बजे हैं तो वहाँ का तापमान सर्दी की अपेक्षा गर्मी में सामान्यतः अधिक होगा, क्योंकि, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आपको विकल्प में बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है वो बी विकल्प इसका सही होगा, क्योंकि पृथ्वी पर गिरने वाली सूर्य की किरणें सर्दी में पृथ्वी की पृष्ठ की दिशा में अधिक झुकी होती हैं। इस कारण से यहाँ पे जो टेम्परेचर होगा वो सर्दी की जो तापमान सर्दी की अपेक्षा गर्मी में सामान्यतः अधिक रहेगा।
अगला क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित में से कहाँ विस्तृत आयन वृत्तीय वर्षा वन पाए जाते हैं? तो उसका सही आंसर है कांगो घाटी। कांगो घाटी पर ये वर्षा वन पाए जाते हैं, जो कि अफ्रीकन घाटी है, ये अफ्रीका में है, और यहाँ पर कांगो नदी या फिर जायरिन नदी यहाँ पर स्थित है, जो कि अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी है, जो कि चार हजार सैंतालीस किलोमीटर की लंबाई है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर उस स्थान का नाम बताइए जहाँ पे सारे वर्ष दिन और रात बराबर होते हैं। तो इसका जो सही विकल्प है वो है भूमध्य ध्रुव पर, ठीक है ना, पोल्स पर जो है दिन और रात बराबर होते हैं। अगला क्वेश्चन, ग्रीष्म काल में आई ऊष्मा का जो अनुभव होता है जब उस मौसम को क्या बोलते हैं? उमस वाला, ठीक है ना, आंध्र ऊष्मा बोल रहे हैं, आंध्र ऊष्मा है ये। आंध्र ऊष्मा का जो अनुभव होता है उसको उमस वाला मौसम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, जायरे से नीदरलैंड जाते समय निम्नलिखित में से जलवायु प्रदेश का सही अनुक्रम कौन सा होगा? तो इसका जो सही आंसर है तो वो है ए, यानी कि सबसे पहले भूमध्य सागरीय जलवायु पड़ेगी, देन उसके बाद में उष्ण मरुस्थलीय जलवायु पड़ेगी, उसके बाद में भूमध्य सागरीय जलवायु पड़ेगी, फिर पश्चिम यूरोपीय जलवायु यहाँ पर आपको मिलेगी। तो इसका आंसर ये इस तरीके का सही अनुक्रम होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके पास दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम भंडार है, यानी कि रिजर्व है? तो उसका जो आंसर है वो है कनाडा। दुनिया में सबसे अधिक अगर यूरेनियम भंडार कहीं प्राप्त होता है तो वो रिजर्व है, वो कनाडा के पास में है। अगला क्वेश्चन, यदि ध्रुवों के पास में बर्फ पिघल जाए तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका जो सही उत्तर है तो वो है दिन की लंबाई यहाँ पर बढ़ जाएगी। अगर ध्रुव के पास की जो बर्फ है वो धीमे धीमे करके ऐसे पिघल रही है और पिघल जाएगी ये, तो दिन का समय जो होगा वो बढ़ जाएगा और रात छोटी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन और इस वीडियो का ये आखिरी दसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस एक नगर में भूमध्य सागरीय जलवायु नहीं पाई जाती है? तो इसका जो सही विकल्प है तो वो है न्यूयॉर्क। अमेरिका यूएस का ये एक सिटी है न्यूयॉर्क, जिसकी की जिसमें कि भूमध्य सागरीय जलवायु नहीं पाई जाती। तो ये थे दस प्रश्न जो कि मैं विश्व के भूगोल पर लेके आया था, जिसमें कि वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं कवर कर रहा हूँ इस सीरीज में, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी स्टूडेंट मेरे चैनल को Subscribe कर लें। वीडियो अच्छा लगा हो, क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और साथ ही साथ मेरे चैनल स्टडी Concept को Subscribe करना जरूर ना भूलिएगा, बेल ऑल ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे एक भी वीडियो आपका मिस नहीं होगा और लगातार वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर पाएंगे जो कि आप अपने एग्जाम्स के लिए कंप्लीट करना चाहते हैं। तो इसी के साथ अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।